portugal में क्या आप अपनी drivinglicense जो है उसको exchange कर सकते हैं या नहीं कर सकते पुर्तगाली लाइसेंस के साथ? अगर कर सकते हैं, फी क्या होगी, डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या है, वेबसाइट कौन सी है, बहुत सारे दोस्तों का ये सवाल आया था। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना पड़ेगा। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है e portugal dot G O V dot P T, जो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं अभी। आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा बॉटम की तरफ। जब आप स्क्रॉल करोगे तो ये ऑप्शन आपको ढूंढना पड़ेगा जहां पे लिखा है exchange online, fill in the online form, thirty euro, there may be more associated cost, check the list of required documents. तो ये तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने पड़ेंगे। इन तीन ऑप्शंस पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए थर्टी यूरो जो है वो फी बता रहा है, लेकिन ये वेरी कर सकता है, ये एग्जैक्ट अमाउंट नहीं है। अब आपको सबसे टॉप पे क्लिक करना पड़ेगा जहां पे लिखा है fill in the online form. जब आप उस पर क्लिक करोगे तो ये आपको रीडायरेक्ट करेगा दूसरी वेबसाइट पे। अब ये जो दूसरी वेबसाइट है ये आईएमटी की वेबसाइट है। अब आईएमटी यहाँ पर वो डिपार्टमेंट है जो आपके डॉक्यूमेंटेशन यानी जो drivinglicense होते हैं, जो आपकी, अ, कार होती है, जो आपकी गाड़ी होती है, वो डॉक्यूमेंट्स का सारा जितना भी आपका इशू होता है वो आईएमटी वेबसाइट के पास जाता है। तो अगर आपको अपनी drivinglicense जो exchange करनी पड़ेगी तो वो भी आईएमटी के साथ ही exchange होएगी। अभी सारा जो इंटरफेस है वो पुर्तगाली में है, इसको ट्रांसलेट टू इंग्लिश करते हैं। ट्रांसलेट टू इंग्लिश करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप बहुत सारी जनरल डिटेल्स आपको पहले फिल करनी पड़ेगी, जैसा आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ और साथ ही साथ में आपकी प्लेस ऑफ बर्थ। ये बहुत ज्यादा जनरल इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर आपको अपना टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर भरना पड़ेगा, यानी जो आपका निफ नंबर है वो आप यहाँ पर फिल करोगे। आपकी नेशनैलिटी, उसकी वैलिडिटी जो आपकी पासपोर्ट की है या डॉक्यूमेंट जो भी आप प्रोवाइड कर रहे हैं उसका आपको वैलिडिटी यहाँ पर भरना पड़ेगा। जनरली अगर आप अपना जो है drivinglicense exchange करते हैं तो उसके लिए आपके पास यहाँ का रेजिडेंसी कार्ड होना चाहिए, पासपोर्ट पे नहीं होता। बहुत सारे लोगों का बाद में सवाल आता है। तो जब आप सारी डिटेल्स यहाँ पे भरोगे, देखिए ये एड्रेस इन portugal, यानी यहाँ का एड्रेस जो portugal में आपका एड्रेस है वो फिल करना पड़ेगा। और उसके बाद आप स्क्रॉल करोगे नीचे तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करोगे कि आपकी लाइसेंस की कैटेगरी क्या है, ए है, टू है, ए वन है, जो भी है उसको फिल करने के बाद अब बारी आती है डॉक्यूमेंट्स की। अब बहुत सारे दोस्तों का कंफ्यूजन होता है कि डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर चाहिए क्या क्या। देखिए मैं एक एक करके डॉक्यूमेंट्स को एक्सप्लेन करता हूँ और ट्राई करता हूँ जो मेरे पास डॉक्यूमेंट्स थे उनको दिखाकर आपको थोड़ा एग्जाम्पल दे देता हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी। बहुत ज्यादा सिंपल डॉक्यूमेंट है, कोई यहाँ पर रॉकेट साइंस नहीं है। मैं इंडिया से हूँ तो जब मैं इंडिया जाऊंगा या अगर आप इंडिया में कोई दोस्त है आपका तो आरटीओ के पास जाता है, वो एक्सट्रैक्शन लाता है आपके लाइसेंस का, जो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं। एक्सट्रैक्शन लाने के बाद आपको जो है इस पे स्टैंप लगवाना पड़ेगा, यानी जो गवर्नमेंट स्टैंप होती है, जो एप्स्टाइल होता है, जो हम पीसीसी पे करवाते हैं, एग्जैक्टली इस पे भी लग जाता है। लाइसेंस जो है, ये जो एक्सट्रैक्शन है ये ऑथेंटिकेट हो जाता है कि ये वैलिड है और ये जो है ऑथेंटिकेटेड है गवर्नमेंट से, और ये आपको चाहिए। और उसके बाद दूसरा डॉक्यूमेंट जो है वो है कॉपी ऑफ द डॉक्यूमेंट। अब यहाँ पर लोगों को कंफ्यूजन होता है कि कॉपी ऑफ द डॉक्यूमेंट क्या है। ये बहुत ज्यादा सिंपल चीज है, ये आपका जो है आईडी कार्ड होगा, रेजिडेंसी कार्ड होगा portugal का, क्योंकि बिना रेजिडेंसी कार्ड के आप अपनी drivinglicense exchange नहीं कर सकते। पासपोर्ट यहाँ पे नहीं लगेगा, ये आपका portugal का रेजिडेंसी कार्ड लगेगा या portugal का पासपोर्ट लगेगा।
उसके बाद यहाँ पर कॉपी ऑफ drivinglicense, यानी जो आपकी ओरिजिनल होम कंट्री से drivinglicense है जो वो डीएल है, वो आप यहाँ पर उसकी कॉपी जो है अपलोड करोगे और बहुत ज़्यादा क्लीन होनी चाहिए, उसमें कोई एरर्स नहीं होने चाहिए। उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर साइकोलॉजिकल असेसमेंट सर्टिफिकेट। अब ये आपको मिलेगी सेंट्रो दो सूद पे। जब आप वहां पर जाओगे आपकी अपॉइंटमेंट होएगी, आप साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट ले सकते हैं वहां पर। या अगर आपके पास प्राइवेट इंश्योरेंस है तो आप प्राइवेट इंश्योरेंस जो आपका डॉक्टर होगा उससे ये आप साइकोलॉजिकल असेसमेंट ले सकते हैं। उसके नीचे इलेक्ट्रॉनिक मेडिकल सर्टिफिकेट, ये भी आपको यूजुअली जनरली ऑनलाइन मिलती है, तीस यूरो बत्तीस यूरो में मिल जाती है, लेकिन आप जो है सेंट्रो दो सूद पे जाके अपॉइंटमेंट उठा सकते हो और वहां से ये एक्वायर कर सकते हैं। अब ये डॉक्यूमेंट लिस्ट जो है ये आपको चाहिए जनरली जब आप अपनी लाइसेंस जो है वो exchange करने की रिक्वेस्ट करते हैं, और ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा सिंपल डॉक्यूमेंटेशन है। उसके बाद नीचे आके आपको अपना डिक्लेरेशन यहाँ पर फिल करना पड़ेगा, यानी आज की डेट डालना पड़ेगा और जो ये I declare वाला यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है टिक मार्क करना पड़ेगा। और उसके बाद नीचे आप जो है यहाँ पर अपॉइंटमेंट उठा सकते हैं, किस आईएमटी के साथ आप अपॉइंटमेंट उठाना चाहते हैं। फारो बिल्कुल मत उठाना, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता, बहुत ही ज़्यादा स्लो है। बाकी आप ट्राई करें अवेरो वगैरह, बेजा भी बहुत ज़्यादा स्लो हो रखी है, संताराई भी स्लो हो रखी है, पोर्तो ट्राई करें, इनमें से कोई ट्राई करें, बहुत अच्छी जो है आईएमटीज है। पर जो है आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट करोगे। एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आपके पास एक ईमेल आएगा, ईमेल में आपको पेमेंट फी जो है वो सारी डिटेल्स आपको मिलेंगी। फर्दर आपको क्या करना है सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। और फिर जब आप वहां जाते हैं आईएमटी पे, जब आप अपने डॉक्यूमेंटेशन जो है आपके अप्रूव हो जाते हैं, उसके बाद आपको गिया मिलता है जो छः महीने या तीन महीने के लिए वैलिड होता है। फिर कुछ टाइम बाद आपको जो है लाइसेंस आपके एड्रेस पे आ जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। अगर आप अपना लाइसेंस जो exchange करना चाहते हैं, किसी एजेंट को पैसे देने की जरूरत नहीं है, आप 300, 400, 500 यूरो देते हो, वो मत करें, खुद से अपना लाइसेंस जो है exchange करें। ये वीडियो उन दोस्तों के साथ शेयर करें जिनको इस वीडियो की जरूरत है, और साथ ही साथ में वीडियो को लाइक करें। अगर आपके पास फिर भी डाउट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं। बाकी वीडियोस के लिए अकाउंट को फॉलो जरूर करें।